नमस्कार, आज हम आप लोगों के साथ बहुत ही प्यारे से इडली का रेसिपी शेयर करे जाते हैं। तो ये इडली घर के छोटे बच्चों को तो बहुत पसंद आई करेले, लेकिन अगर आपके घर में केहू बूढ़ा व्यक्ति है तो उनकी बहुत ज़्यादा पसंद आई, काहे कि एकदम नरम मुलायम और मुंह में घुल जाए वाली बन के तैयार होले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इडली कितना बढ़िया बन के तैयार भइल है। तो ऐसा इडली बनावे के लिए सबसे पहले एक आप नाप रख लें, कोनो कप कटोरी गिलास किसी से भी आप नाप सकीला। तो जौने कटोरी से आप दाल लेब उसी कटोरी से आपके चावल लेवे के है। तो यहाँ पर हम एक कटोरी ई बिना छिलके वाली उड़द का दाल है, एक अपने यहाँ धोइया कल जाला, ऐसे इमरती बनावल जाला। तो ये बिना छिलके वाली रही, छिलके वाली दाल ना लेवे के है। तो यहाँ पर एक कटोरी ई बिना छिलके वाली उड़द का दाल है। अब एक एक बड़ा बर्तन में पलट लेवे के, तो सारा सामान एक बड़े बर्तन में भिगाएं, काहे कि इनमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल के भिगावे के रहेला ताकि अच्छी तरह से चावल और दाल फूले। और जौने कटोरी से आप दाल ले ले रहनी है उसी कटोरी से आपके चावल लेवे के है। तो चावल ही घर में जौन इस्तेमाल होला ना वही चावल लेवे के है। तो चावल लेवे के समय ध्यान दें कि थोड़ा सा मोटा रहे, थोड़ा सा पुराना रहे, बहुत ज़्यादा नया चावल से भी आप एके ना बनाई या फिर बासमती चावल से भी एके ना बनाई। तो यहाँ पर एक कटोरी उड़द का दाल या तो दो कटोरी आपके चावल लेवे के है, जो आप घर में रेगुलर खाई ना वही चावल लेवे के है। तो यहाँ पर हम दो कटोरी चावल डाल देते हैं। हमेशा हम तीन कटोरी चावल से बनावत रहनी है, एक कटोरी दाल तीन कटोरी चावल, लेकिन दो कटोरी से बहुत अच्छा स्वाद आ रहा। और यहाँ पर एक छोटा चम्मच मेथी का दाना डाल देवे। तो मेथी का दाना ज़रूर डाले के है, काहे कि इससे फर्मेंटेशन बहुत अच्छा होला और इडली में स्वाद बहुत बढ़िया आवेला। और ये सबके अच्छी तरह से मिला दें। मिलावे के बाद एकदम साफ़ पानी से दो तीन बार धो लें। जब आपका दाल और चावल एकदम साफ़ हो जाए तब इनमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल के एक के भिगा के रख दें आठ से दस घंटा के लिए, ताकि एकदम अच्छी तरह से फूल जाए। तो आप चाहें तो आपके अगर आ, कल बनावे के है तो एक दिन पहले एकर तैयारी करे के पड़ेला। तो एक भिगा के हम रख देते हैं आठ से दस घंटा के लिए। आठ से दस घंटा बाद एकदम अच्छी तरह से फूल जाले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एकदम कितना अच्छी तरह से ये फूल गला। तो एक बार थोड़ा सा एक पानी धो के निकाल ले के, काहे कि दस घंटा तक भिगा के रखले से थोड़ा सा महक में आ जाले। तो धो के एकदम अच्छी तरह से पानी के निकाल दें। और निकाले के बाद अब एक ज़रूरी सामग्री यहाँ पर भिगावे के है। एक ही भिगावे से आपका इडली ना एकदम नरम और मुलायम बन के तैयार हुई। तो यहाँ पर ये मोटा वाला चूरा है जो न हम लोग के घर में आसानी से मिल जाला। तो ये मोटा वाला चूरा या फिर पतला वाला पोहा भी आप भिगा सकीना। तो ये चूरा के एक पानी से धो लेवे के है और धोवे के बाद एक भिगा के रख देवे के कम से कम दस पंद्रह मिनट के लिए। तो दस पंद्रह मिनट में ये एकदम अच्छी तरह से फूल जाला। और जब ये अच्छी तरह से फूल जाए तो ये दाल चावल के मिश्रण के साथ भी एक एक पीस लेवे के रहेला। तो यहाँ पर अब मिक्सी का जार हम ले ले लें और ये मिक्सी के जार में थोड़ा थोड़ा ये मिश्रण उठा के डाले के है और थोड़ा थोड़ा पानी दो बार करके डाल के पीसी, काहे कि एक बार में ये अच्छी तरह से ना पिसाला। और एक पीसे के समय ध्यान देवे के कि मिक्सी के लगातार ना चलाएं, मिक्सी के एक बार चला के रोक लें, फिर एक बार चला के रोक लें। इस तरह से दो तीन बार आप चला के रोकब तो आपका मिश्रण अच्छा पीस के तैयार हुई। और मिश्रण बहुत पतला या बहुत गाढ़ा ना पीस के तैयार होके चाहिए और बहुत दरदरा भी ना रख चाहिए। अब एक एक बड़े बर्तन में खाली कर लें।
एकदम अच्छी वाली इडली जो है इडली रवा से बनेले, लेकिन हम लोग के यहाँ तो इडली रवा मिलल मुश्किल हो जाला, तो घर पे जौन चावल है उसी से आप बनाए तो अच्छा रही। तो यहाँ पर सारा मिश्रण पीस के तैयार हो गया है। अब ये मिश्रण में आखिरी में ये जौन भिगा के चूरा रखल है ओके भी डाल देवे के है और डाले के बाद ओके भी पानी डाल के पीस लेवे के है। तो यहाँ पर सारा मिश्रण पीस के हम लोग का तैयार हो गया। अब इस मिश्रण में कुछ भी ना मिलावे के, बस ये मिश्रण के अच्छी तरह से मिला लेवे के। तो ये मिश्रण के चला के एकदम अच्छी तरह से मिला लें ताकि सारा सामग्री एक दूसरे में अच्छी तरह से मिल जाए। और एक ढक के रख देवे के आठ से दस घंटा के लिए। तो गर्मी के मौसम में तो आठ से दस घंटा में आराम से फर्मेंटेशन हो जाला, लेकिन ठंड के मौसम में कभी-कभी दिक्कत हो जाले। ठंड के मौसम में पंद्रह से बीस घंटा भी लग जाला। तो अगर आप ठंड के मौसम में इडली का बैटर तैयार कर दें तो थोड़ा किसी गर्म कपड़ा से, शॉल से या कंबल से ढक के किसी गर्म जगह पे आप रख दें तो आपका इडली का बैटर तैयार हो जाए जल्दी से। तो यहाँ पर अब एक हम दस घंटा के लिए रख देले रहनी है खमीर उठे के। ये हम गर्मी के मौसम में बनौले रहनी है, तो दस घंटा में एकदम अच्छा सा खमीर उठ जाला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे इडली का बैटर लगभग फूल के डेढ़ गुना हो चुका है और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि कितना अच्छा सा हमें खमीर उठला। हमें भी बिल्कुल भी सोडा वगैरह ना मिलौले और सोडा वगैरह मिलाए भी न के भी ना चाहिए, कैसे कि यदि आप सोडा वगैरह मिला के खमीर उठाए तो आपका इडली बिल्कुल भी ना अच्छी बनी, स्वाद तो बिल्कुल ही ख़राब हो जाए। और अब ये मिश्रण के आप चाहे तो फ्रिज में उठा के तीन से चार दिन तक आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितना आपकी इडली बनावे के होके उतना आप एक अलग बर्तन में निकाल लें और बाकी उठा के आप फ्रिज में रख सकीना। तो इतना हम अलग निकाले लें तुरंत इडली बनावे के लिए। अब ये इडली बैटर में सिर्फ नमक मिलावे के है और ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो इनमें थोड़ा सा हम पानी मिला लेते हैं और मिला के हल्के हाथ से चलावे के, बहुत ज़ोर ज़ोर से भी ना चलावे के है, काहे से कि खमीर उठे के कारण एमे जो है हवा का बुलबुला बन जाला और उसी कारण से आपका इडली नरम और मुलायम बन के तैयार होले। लेकिन आप अगर इसे ज़ोर ज़ोर से चला दें लगातार तो हवा का बुलबुला ख़त्म हो जाए और आपका इडली जो है ना थोड़ी कड़ी बन के तैयार हो। तो ये इडली का बैटर बिल्कुल बन के तैयार है। इसे अगर आप इडली बनाए तो आपका इडली एकदम नरम और मुलायम बन के तैयार हो। और ये है इडली का बर्तन। तो ये इडली के बर्तन में नीचे तली में दो कप के करीब पानी डाल देवे के, काहे से कि पानी के भाप से ही इडली पकेले। और ये है इडली का साँचा। तो ये इडली के साँचा में थोड़ा थोड़ा रिफाइंड तेल लगा लेवे के है ताकि बने के बाद आपका इडली एकदम साफ़ सुथरी तरीके से निकल जाए। और तेल लगावे के बाद अब इनमें थोड़ा थोड़ा इडली का बैटर इस साँचा में भर लेवे के है। तो साँचा में बैटर भरे के समय ध्यान दें कि बहुत ज़्यादा भर के न भरी, काहे कि इडली बने के बाद फूले ले तो वो और भी बड़ी बड़ी हो जाले। और अब इस तरह से ये बर्तन में एक एक करके सभी साँचा के रख देवे के है और एक एक ढक के तेज़ आंच पर एक सात से आठ मिनट तक पकावे के है। तो आँच की तेज़ इसलिए कल जाला कि आँच के यदि आप तेज़ करब तो जो पानी नीचे डालल है उनमें अच्छा सा उबाल आवेला और जब उबाल आवेला तो एकदम अच्छी से भाप बनेले तो उसी से आपका इडली पकेले। तो तेज़ आंच पर एक पाँच से सात मिनट तक पकाई और ओकरे बाद आँच के मध्यम करके पाँच से सात मिनट तक पका लें। तो लगभग पंद्रह मिनट में आपका इडली एकदम बन के तैयार हो जाए। तो इडली जब आपका पंद्रह मिनट हो जाए, तेज़ आंच पर पाँच से सात मिनट और मध्यम आंच पर पाँच से सात मिनट, तो क्या आप खोल के देखब तो एकदम इस तरह से फूल जाए। तो आपके अगर आप घड़ी देख के बनौले इस तरह से तो आपके चेक करने का भी आवश्यकता ना, फिर भी आप एक बार इसके चेक कर सकीला। तो चेक करे के लिए आप माचिस का तीली या चाकू, हम यहाँ पर टूथपिक का इस्तेमाल कर हैं और ओके आप इडली में लगा के देखब, अगर इडली में से एकदम साफ़ सुथरी लकड़ी निकलत है तो समझ लें कि आपका इडली एकदम बन के तैयार हो गई है। और अगर आप इस तरह से चेक ना कर जाते हैं तो घड़ी देख के भी आप बनाए तो पंद्रह मिनट में एकदम अच्छी तरह से आपका इडली बन के तैयार हो जाले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी इडली कितना बढ़िया तरीका से एकदम बन के तैयार हो गई है। ये अभी काफ़ी गर्म है तो एक निकाल के कम से कम पाँच मिनट के लिए बाहर रख दें और पाँच मिनट के बाद आप किसी चाकू या चम्मच की सहायता से इस तरह से बस एक कोना से इस तरह से घुमा के निकालब तो आपका इडली एकदम अच्छी तरह से निकल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इडली कितना आसानी से और एकदम साफ़ सुथरी निकल के तैयार हो गई है और ये इडली एकदम नरम और मुलायम बन के तैयार भइल है। तो ये इडली की हम आप लोगन के तोड़ के भी दिखावत हैं कि ये कितना नरम मुलायम और मुंह में घुल जाए वाली बन के तैयार भइल है। ये इडली के अगर आप सांभर में डुबा के खाइब ना तो एकदम रसगुल्ला की तरह से मुंह में घुल जाई। और इसी तरह से सारा इडली के बना लेवे के है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं कि इडली कितना बढ़िया बनल है, एकदम खिली खिली है और एकदम एकदम छेद भी हो चुकल है। तो ये इडली के इस तरह से सांभर में डुबाई और डुबा के कम से कम आधा घंटा के लिए छोड़ दें और बाद में आप एक खाएं किसी भी चटनी के साथ तो बहुत ही अच्छा लगी, बहुत ही अच्छा स्वाद एकर आवेला। तो सारा सांभर और चटनी का रेसिपी भी हमारे चैनल पर, मूंगफली के चटनी का, नारियल की चटनी का और सांभर का रेसिपी आप चैनल पर देख सकीला। और इडली तो आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे हम बनौली कितना अच्छा नरम और मुलायम बन के तैयार भइल है। इस तरह से आप इडली बनाएं तो आपका इडली एकदम नरम और खिली खिली बन के तैयार हुई। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगन के पसंद आयल होई। अगर आप लोगन के ये वीडियो थोड़ा सा भी अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आवत है तो वीडियो के लाइक, शेयर और कमेंट कर बिल्कुल भी ना भूलल करी। कमेंट तो जरूर करके बतावल करी कि आप लोगन के ये वीडियो अपनी भाषा भोजपुरी में कैसा लगल। तो हम आप लोगन से मिलत हैं फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।